नमस्कार, स्वागत है आपका ई विद्या चैनल नंबर 10 पर। मैं हूं देवेंद्र त्रिपाठी। आज के सत्र में हम बात करेंगे साइंस के 10th क्लास के स्टूडेंट्स के बारे में एक बहुत ही रोचक चैप्टर पर जो कि है Electricity. और आज का जो टॉपिक है the way forward it transform the humanity, human civilization. और आज के हमारे एक्सपर्ट हैं सुधांशु शर्मा, जो कि आईआईटी जोधपुर में रिसर्च स्कॉलर हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
स्वागत।
और हम आपको ये भी बता दें कि डीटीएच के साथ साथ आप हमारे YouTube channel NCERT official पर भी हमसे जुड़ सकते हैं। साथ ही आप NCERT official YouTube channel पर चैट बॉक्स में अपने सवाल पोस्ट कर सकते हैं, जिनकी जो आपके मन में प्रश्न होंगे उनका उत्तर हमारे एक्सपर्ट देंगे। साथ ही आप हमें पोस्ट करें सवाल हमारे मोबाइल नंबर double eight double zero double four zero double five nine पर। इसके साथ साथ ईमेल एड्रेस का भी विकल्प आपके सामने है, जो कि है D T H dot class ten at C I E T dot N I C dot I N. तो इन माध्यमों से इस इंटरैक्टिव लाइव कार्यक्रम में, लाइव सेशन में आप हमसे जुड़े रहेंगे अगले आधे घंटे तक, और हम आपको इन मुद्दों पर जानकारियाँ अपने एक्सपर्ट से साझा कराएंगे। और बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही रोचक विषय है, जैसा कि आपने सब्जेक्ट का नाम सुन ही लिया है, टॉपिक भी सुन लिया है आज के बात, आज की चर्चा का, आज की बातचीत का। इससे पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करना चाहूँगा जी ट्वेंटी के संबंध में। We are proud that India assumed G twenty presidency and will convene the G twenty leadership summit, uh, summit for the first time in the country in 2023. A nation deeply committed to democracy and multilateralism, and, uh, and India's G20 presidency would be a watershed moment in her history for, uh, uh, to play an important role by finding pragmatic global solutions for the well-being of all, and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam or the world is one family. तो ये रही इन्फॉर्मेशन। और इसके बाद सबसे पहला सवाल जो मेरे मन में आता है अपने दर्शकों के लिए, इस विषय से जुड़ा है अपने छात्रों के लिए, वो ये है कि सर, अगर मैं आपसे पूछूं, पहला प्रश्न, is there any effect of gravity on the flow of electricity? जो बिजली की फ्लो है, धारा है, उस पर क्या ग्रेविटी का कुछ प्रभाव होता है?
सर अभी जब हम शुरू करेंगे तो आपने ये जो अच्छा प्रश्न पूछा है इस पे हम टच करेंगे और इसको मैं ज़रूर एड्रेस करूंगा कि ग्रेविटी का जो है क्या प्रभाव पड़ता है Electricity के फ्लो में कि नहीं कर होता है।
जी। जी।
ठीक है। तो अभी आज जो है हमारे क्लास टेंथ के जो बच्चे हैं, जो पढ़ रहे हैं, जो बोर्ड्स में अपीयर होंगे, उनके लिए ये सेशन थोड़ा इंटरेक्टिव होने वाला है और कुछ वो सीखने वाले हैं। तो इसीलिए मैंने टॉपिक का नाम दिया है electricity the way forward it transformed human civilization. आप सोचिए आप जो है कि हमारे आसपास जो है Electricity ना हो एक केओटिक काइंड ऑफ कंडीशन जो है क्रिएट हो जाएगी। हम किसी से कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे, टेलीविज़न जो देखते हैं वो नहीं देख पाएंगे, जो हमारे अदर अप्लाइंसेस हैं वो नहीं हो पाएंगे, चल पाएंगे। यानी कि ट्वेंटियथ सेंचुरी में, ट्वेंटियथ सेंचुरी जो मैं बोल रहा हूँ, ट्वेंटियथ सेंचुरी में Electricity एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशन था। उसने पूरे जो है विश्व को जो है चेंज कर दिया और उसके बारे में जानना जो है अच्छी बात भी है और हमारे जो है व्यूअर्स को ये जानना भी चाहिए। तो हम देखेंगे कि क्या है मसला Electricity का। उससे पहले मैं एक पहेली हम लोगों के टाइम पे पूछते थे वो सारे लोग कि can you name the city without people. Sir ये हमारे टाइम पर एक पहेली पूछते थे बच्चे कि can you name the city without people.
Yes, जी जी
अब आप थोड़ा सा आपको अगर हिंट लगा हो, मैंने बिगनिंग में अभी हिंट मिला होगा आपको, तो क्या आप गेस कर पा रहे हैं कि ऐसा कौन सा सिटी है जिसमें लोग ही नहीं रहते हैं? बताइए सर।
जी, और ये है Electricity, I guess.
बिल्कुल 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 सही सर, बिल्कुल Electricity ही सही जवाब। वो ऐसा सिटी है जहाँ पे कोई लोग नहीं रहते और रहना भी नहीं चाहिए, नहीं तो झटका लग जाएगा। ठीक है ना सर।
जी।
अच्छा, Electricity जो है अभी मॉडर्न टर्म्स में Electricity टर्म आया, लेकिन हमारे भारतीय ज्ञान परंपरा में, हमारे इंडियन नॉलेज सिस्टम में Electricity का क्या कोई जो है मेंशन है कि नहीं है? तो उसमें है। जब हम अथर्ववेद के कुछ श्लोक्स को देखते हैं या अगस्त संहिता को देखते हैं तो पाते हैं कि उसमें विद्युत के बारे में, Electricity कैसे जनरेट करी जाए उसके बारे में जो है हम बिल्कुल ही जो है मेंशन पाते हैं। फिर जो ऋषि हमारे जो अगस्त ऋषि थे, उन्होंने बिल्कुल डिटेल्ड प्रोसीजर बताया है कि Electricity कैसे जनरेट होगी, और जो प्रोसीजर उन्होंने बताया था उस समय फर्स्ट मिलेनियम बीसीई में, उसको जब टेस्ट किया गया मॉडर्न टाइम्स में तो वो 1.138 वोल्ट जो है प्रोड्यूस करती है और, अ, कुछ करंट जो है जनरेट होता है उससे। ठीक है ना सर। यानी कि Electricity के बारे में हमारी जो है सभ्यता बहुत पहले से जानती थी। ये जो मॉडर्न वर्ल्ड जो Electricity के बारे में जाना, उससे बहुत पहले से हम Electricity के बारे में भली भांति जो है जानते थे। अच्छा, अब मॉडर्न टाइम्स में Electricity की खोज किसने करी, इन्वेंट किसने करी, तो वो है माइकल फैराडे। माइकल फैराडे जब मैग्नेटिज्म पे काम कर रहे थे तो उन्होंने थ्रो किया एक जो है मेटेलिक सब्सटेंस, तो देखा जो है ये कॉइल में गैल्वेनोमीटर जो है टर्न हो रहा है, उसमें जो है डिफ्लेक्शन शो कर रहा है, तो वहाँ से उनको जो है Electricity के जो प्रोसेस के बारे में पता चला। बाद में इसमें एड ऑन किया निकोला टेस्ला ने, बेंजामिन फ्रैंकलिन ने और भी अलग-अलग जो है वैज्ञानिकों ने। लेकिन father of modern day Electricity अगर पूछा जाए तो वो है हमारे माइकल फैराडे। ठीक है सर। अब Electricity होता क्या है, हो और इसमें किस चीज़ का कॉन्स्टिट्यूशन होता है, और होती है तो हमें दिखती क्यों नहीं है? सारे अप्लाइंसेस उससे चल रहे हैं, लेकिन मैं देख नहीं पाता हूँ, देखने की कोशिश करते हैं तो झटका लग जाता है। तो ये भी देखेंगे हम लोग कि Electricity है क्या जो एक्चुअली। तो इलेक्ट्रिसिटी, Electricity भी हमारी एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है। जैसे हमारी हीट एनर्जी है, लाइट एनर्जी है, जिसको हम लोग सेंस कर पाते हैं, उसी तरह से Electricity भी हमारी फॉर्म ऑफ एनर्जी है। और Electricity किससे कॉन्स्टिट्यूट होती है? वो कॉन्स्टिट्यूट होती है फ्लो ऑफ चार्जेस से।
More precisely by the flow of negatively charged particle, जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। Therefore we define electricity as the rate of flow of electrons in an electrical circuit. अब जैसे कि आपने पूछा है जो कि क्या Electricity के फ्लो में ग्रेविटी का जो है प्रभाव पड़ता है कि नहीं पड़ता। अब देखिए, अभी जैसे हमने बताया कि Electricity किससे कॉन्स्टिट्यूट होती है, इलेक्ट्रॉन से। Electrons are sub atomic particles. जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं वो क्लासिकल मैकेनिक्स की थ्योरी को बाईपास कर देते हैं, न्यूटोनियन मैकेनिक्स को नहीं फॉलो करते हैं, वो क्वांटम मैकेनिक्स को फॉलो करते हैं। इलेक्ट्रॉन्स अपने ऑर्बिट में जो है रोटेट करते रहते हैं, वो अपना मोमेंटम नहीं लॉस करते हैं, जिसकी वजह से ग्रेविटी का प्रभाव जो है Electricity पे नहीं पड़ता है। ठीक है ना सर?
जी।
ओके, तो अब हम देखेंगे कि इलेक्ट्रिक करंट क्या है हमारा और इलेक्ट्रिक सर्किट क्या है। Electric current, it is defined as the rate of flow of electric charge per unit time through an electric conductor in an circuit. Suppose जो है ये कोई कंडक्टर है हमारा और कंडक्टर में ये कोई चार्ज फ्लो कर रहा है, कितने यूनिट टाइम में, एक यूनिट टाइम में इस पे कितना जो है चार्ज फ्लो कर गया, ये इलेक्ट्रिक करंट होता है। और इसको कैसे लिखते हैं, I is equal to Q upon T। I क्या है यहाँ पे हमारा, I current है, और Q क्या है हमारा, Q charge है, T है हमारा टाइम। और Q को हम ऐसे भी डिफाइन करते हैं, Q is equal to N E, N is number और E है इलेक्ट्रॉन्स, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। अब इलेक्ट्रिक करंट होता है क्या, स्केलर क्वांटिटी होती है। स्केलर क्वांटिटी यानी कि उसकी कोई जो है डायरेक्शन नहीं होती है, वो सिर्फ एक, उसका सिर्फ जो है मैग्नीट्यूड होता है। और एक कूलम में हमारे कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, six into ten power eighteen electrons. अभी जैसे एक, हाँ, लोग बोलते हैं कि सर जब हम Electricity के वायर को टच कर लेते हैं तो हमें शॉक क्यों लगता है एकदम से। तो आप सोचिए जो है six into ten power eighteen electrons जब हमारी बॉडी से पास करेंगे तो हमको क्या होगा, और एक सेकंड में इतने पास हो रहे हैं six into ten power eighteen electrons, इसलिए हमको जो है शॉक लगता है और बहुत तेज का शॉक लगता है। और इसकी इलेक्ट्रिक करंट की एसआई यूनिट क्या है हमारी, इलेक्ट्रिक करंट की एसआई यूनिट वैसे तो एम्पियर है, लेकिन हम इसको और क्या लिखते हैं, कूलाम पर सेकंड भी लिखते हैं, जिसको हमने यहाँ पे मेंशन किया। और इलेक्ट्रिक करंट को मेजर किससे करते हैं, उसके लिए हमारे पास एक इंस्ट्रूमेंट है जिसको हम लोग एमीटर बोलते हैं। और एमीटर को हमेशा हम लोग Electricity सर्किट में सीरीज में कनेक्ट करते हैं। सीरीज में कनेक्ट करने से हमें उस सर्किट में कितना जो है करंट बह रहा है एक सर्टेन टाइम पे वो हमें पता चलता। और electric current flows from positive terminal of the cell to the negative terminal of the cell, positive से नेगेटिव टर्मिनल की ओर फ्लो करता है। ठीक है ना सर? ओके। उसके बाद जो दूसरी टर्मिनोलॉजी है हमारी वो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की है और पोटेंशियल डिफरेंस की है। तो ये इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होता क्या है? Electric potential is defined as the amount of work needed to move a unit charge from reference point to a specific point against an electric field. अब सपोज जो है ये हमारा जो है कोई पॉइंट चार्ज है और दूर से हम इसको जो है ऑब्जर्व कर रहे हैं।
तो अब इसका पोटेंशियल के बारे में हमें पता करना है। इसका जब पोटेंशियल हम पता करेंगे तो जो है हमें पता चलेगा कि इसमें जो है कितना उस समय पर कितना जो है चार्ज है जो है, हाँ। और दूर से देखिए सर, इतनी दूर से मान लीजिए कोई इन्फिनाइट पॉइंट से कोई ओके कोई इन्फिनाइट पॉइंट से ये जो है ये चार्ज को जो है देख रहा है, तो इसका पता करना हमें कि इसमें जो है पोटेंशियल कितना है। तो जो व्यक्ति वो जो है डिड्यूस करेगा कि इसमें इतना जो है पोटेंशियल है इस पॉइंट चार्ज में, तो ये हमको पता चलेगा कि ये इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, और ये भी जो है स्केलर क्वांटिटी होती है। इसको भी जो है इसका एसआई यूनिट क्या है हमारा, जूल पर कूलाम और वोल्ट। और फिर हम देखते हैं अगली टर्मिनोलॉजी जो है वो पोटेंशियल डिफरेंस की है। अब बच्चे जो है हमेशा कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या है और पोटेंशियल डिफरेंस क्या है। सपोज वो तो हमने देखा सिर्फ एक पॉइंट चार्ज है हमारा, जब दो पॉइंट चार्ज हैं, जब दो पॉइंट चार्ज हैं इनमें कुछ ना कुछ जो है पोटेंशियल होगा। अब पोटेंशियल का जो डिफरेंस है, इन दोनों के पोटेंशियल का डिफरेंस, इन दोनों पॉइंट पर स्थित जो चार्जेस हैं इनका पोटेंशियल का डिफरेंस जो है पोटेंशियल डिफरेंस कहलाता है, ठीक है ना सर। और पोटेंशियल डिफरेंस को हम कैसे बोलते हैं? हाँ, potential difference is the difference of electric potential between two specific points where V is equal to W by Q। W क्या है हमारा? वर्क डन। Q क्या है? चार्ज। और it is also the scalar quantity. इसकी ऐसा यूनिट क्या है? जूल पर कूलाम और volt. Potential difference is only responsible for flow of current. जो हमारे सर्किट में करंट का जब फ्लो होता है उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? हमारा पोटेंशियल डिफरेंस जो है रिस्पॉन्सिबल। पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से एक जो है हमें ग्रेडियंट मिलता है, उस ग्रेडियंट की वजह से पोटेंशियल किसी सर्किट में करंट फ्लो करता है। और पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर किससे करते हैं? उसको हम लोग वोल्ट मीटर से मेजर करते हैं। वोल्ट मीटर को हमेशा हम लोग पैरेलल में कनेक्ट करते हैं। किसी भी सर्किट में पोटेंशियल डिफरेंस को अगर मेजर करना है तो वो पैरेलल में कनेक्ट करेंगे हम लोग, ठीक है ना सर। अभी जब हम सर्किट डायग्राम की बार बार बात कर रहे हैं, इलेक्ट्रिकल सर्किट में, तो ये सर्किट क्या होते हैं, सर्किट डायग्राम्स क्या होते हैं? तो कुछ कॉमनली यूज जो है सर्किट डायग्राम्स है। सपोज जो है हमारे पास जो है एक सर्किट बनाना है मुझे, यहाँ पे बल्ब जो है जलाना है, ये ऐसे इसको दिखाना है सर, ये हमारा बल्ब है। अब जैसे इस बड़े से जो है सर्किट को हम जो है पूरा जला बना के तो नहीं दिखा सकते, लेकिन रिप्रेजेंटेशन के पर्पस के लिए इसको जो है हम ऐसे बनाते हैं। ये हमारा जो है बल्ब हो गया, इलेक्ट्रिक बल्ब, ठीक है सर। और ये पूरा हमारा सर्किट, ये बैटरी हो गई हमारी, ठीक है ना सर। और ये है की, अभी ये की ऑफ पोजीशन पे, और इसको जब ऑन कर देंगे तो कैसे कर देंगे, ये ये एक बिंदु जब लग, ओ सॉरी, ये जब बिंदु लग गई तो ये हमारी जो है ऑफ पोजीशन पे, जब ये बिंदु हटा देंगे, ये ऐसे कर देंगे इसको, तो ये हो गई हमारी ऑन पोजीशन में, और ये बल्ब जो है ग्लो करने लगेगा ऐसे। तो सर्किट के थ्रू जो है हम किसी जो है इलेक्ट्रिकल सर्किट वायरिंग को जो है दिखाते हैं कि कैसे जो है एक स्ट्रक्चर जो है प्लान्ड है बिल्कुल।
और जैसे इलेक्ट्रिक सेल का देखिए, हम लोग जो है यहाँ पे देख रहे हैं सिंबल, इसका सिंबल अलग है। मतलब बैटरी को कैसे दिखाएंगे, इस सिंबल से दिखाएंगे। कॉम्बिनेशन ऑफ बैटरी है तो इसको अलग सिंबल से दिखाएंगे। प्लग स्विच जो है ओपन है अगर तो इसको इस सिंबल से दिखाएंगे। दूसरा अगर क्लोज्ड है तो डॉटेड सिंबल से दिखाएंगे। वायर का ज्वाइंट है तो अलग सिंबल है उसके लिए। इसी तरह सारे जो है अलग अलग सिंबल्स। एम मीटर के लिए ए बना हुआ है सर्कल में, वोल्ट मीटर के लिए वी बना हुआ है, गैल्वेनोमीटर के लिए जो है जी बना हुआ है। अभी आप पूछ सकते हैं गैल्वेनोमीटर का काम क्या है, तो गैल्वेनोमीटर से हमें जो है डायरेक्शन ऑफ करंट का जो है पता चलता है। अभी अगला जो क्वेश्चन है सर, जो ओम्स लॉ है, बहुत इंपॉर्टेंट लॉ है। अब देखिए ये इसमें एक पिक्चर जो है मैंने एम्बेडेड की हुई है। इस पिक्चर में ये पता चल रहा है कि एक आदमी है, वो पीछे से जो है धक्का मार रहा है। किसको मार रहा है? करंट को मार रहा है। एक ढाल है, ग्रेडियंट है। तो पोटेंशियल डिफरेंस किसकी वजह, पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पे क्या कर रहा है, करंट को फ्लो करने में मदद कर रहा है। और एक ओम है वहां पर, देखिए एक पर्सन है जो ग्रीन शर्ट पहने है। अभी उसमें क्या हो रहा है हमारा कि वो जो है करंट के फ्लो को जो है रोक रहा है। तो इस रिलेशन को जो हम लोग देखते हैं उसको ओम्स लॉ से देखते हैं। ओम्स लॉ हमारा क्या होता है, V is equal to I R. होता क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस जो है हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है करंट के, हाँ, और V upon I is equal to constant होता है। तो फिर V upon I जो कांस्टेंट को जब हम लोग रिप्लेस करते हैं उसको R बोलते हैं, और वो R हमारा जो है रेजिस्टेंस होता है। रेजिस्टेंस के बारे में भी हम आगे जानेंगे। अच्छा, ये ओम्स लॉ दिया किसने था? It was propounded by George Simon Ohm. और ओम्स लॉ के according the potential difference V across the end terminals of the conductor in an electric circuit is directly proportional to the current flowing through it, provided that it temperature remains constant. एक कांस्टेंट टेम्परेचर पे अगर किसी सर्किट में करंट फ्लो कर रहा है एक निश्चित वोल्टेज में, तो उसको हम लोग जो है ओम्स लॉ से जो है बताते हैं। ओम्स लॉ हमारा क्या है, V is equal to I R और V upon I is equal to R. ये हो गया सर। उसके बाद जैसे हमने बताया कि अब रेजिस्टेंस के बारे में, रेजिस्टेंस के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। रेजिस्टेंस क्या होता है? प्रतिरोध, कि करंट को फ्लो करने में कितनी दिक्कत आ रही, जितना ज्यादा जो है रेजिस्टेंस है उतनी ही ज्यादा करंट को फ्लो करने में दिक्कत होगी। तो इसी रिलेशंस को हमने ओम्स लॉ से जाना था। अब रेजिस्टेंस एक्चुअली में क्या है, डेफिनेटिव टर्म्स में क्या है, resistance is the hindrance caused to the flow of current. जो करंट फ्लो होने में हिंड्रेंस कॉज होता है उसको क्या बोलते हैं, रेजिस्टेंस बोलते हैं। It is the ratio of potential difference to the current, that is R is equal to V upon I. R क्या है हमारा यहाँ पे रेजिस्टेंस है, V है हमारा वोल्टेज और I क्या है हमारा करंट है। और रेजिस्टेंस की हमारी एसआई यूनिट क्या है, एसआई यूनिट है इसकी ओम। ओम के अलावा इसमें क्या है जो इसकी क्या एसआई यूनिट है, वोल्ट्स पर एम्पियर, जो कि हमने यहाँ पे दिखाया था।
और रेजिस्टेंस का हमारा रेसिप्रोकल क्या होता है? रेजिस्टेंस का रेसिप्रोकल होता है कंडक्टेंस, जिसकी यूनिट होती है पर ओम या महो, ठीक है ना सर। इस सर्किट में देखिए एक रेजिस्टेंस लगा हुआ, करंट फ्लो कर रहा है एक निश्चित वोल्टेज पे, जो हमें रेजिस्टेंस की एक जो है हाइपो अवधारणा को जो है बताता है कि रेजिस्टेंस कैसे काम करता है। कहीं कहीं रेजिस्टेंस को हम लोड से शो करते हैं, जो भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस के लोड हैं उसको जो है रेजिस्टेंस के रूप में हम काउंट करते हैं। अभी और हमारे रेजिस्टेंस के जो है जो फैक्टर्स हैं जो रेजिस्टेंस को अफेक्ट करते हैं वो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं? एक मेटेलिक कंडक्टर में रेजिस्टेंस को अफेक्ट करता है लेंथ ऑफ कंडक्टर, कंडक्टर की लेंथ जो है अफेक्ट करती है। सपोज कोई कंडक्टर है इतना बड़ा है, ठीक है सर, और कोई कंडक्टर है इतना बड़ा है, बहुत बड़ा है, तो उसको फ्लो करने में ज़्यादा जो है रेजिस्टेंस लगेगी। ये बड़े कंडक्टर में अगर करंट फ्लो होगा तो ज़्यादा रेजिस्टेंस वो महसूस करेगा। वहीं अगर इस छोटे कंडक्टर में करंट को फ्लो होना है तो कम रेजिस्टेंस जो है लगेगा, कम रेजिस्टेंस ये जो है महसूस करेगा। और दूसरा क्या है, it is inversely proportional to area of cross section. ये जो हमारा एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, ये, ये हमारा, ये देख रहे हैं, मान लीजिए अगर कंडक्टर है कोई जो है, ये मार्कर से हम दिखा रहे हैं, ये जो ये एरिया, ये एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, इसके जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल। और क्या होता है, directly proportional to the temperature of the material. Temperature जैसे जैसे बढ़ेगा हमारा जो है रेजिस्टेंस बढ़ता चला जाएगा। नेचर ऑफ मटेरियल, मटेरियल का नेचर कैसा है, जैसे जैसे जो है मटेरियल का हम डिग्रेड करते जाएंगे हमारा जो है रेजिस्टेंस जो है उसका बढ़ता जाएगा। जो सबसे अच्छा जो कंडक्टर है वो हमारा सिल्वर है। क्यों? क्योंकि उसका रेजिस्टेंस बहुत कम है। उसके बाद और जो है हमारे कंडक्टर्स हैं, उनके बारे में भी हम देखेंगे आगे। अच्छा, एक और चीज आती है इसमें, resistivity. The factors affecting resistance gives us insight about resistivity. It is also called as specific resistance. Specific resistance किसी भी मेटल का या किसी भी कंडक्टर का हमेशा कांस्टेंट होता है, जो है वो है। और ये किसके इक्वल होता है, R is directly proportional to L upon A. और जब प्रोपोर्शनैलिटी हम लोग हटाते हैं तो उसको रो इंट्रोड्यूस करते हैं, और ये जो रो है हमारा, यही रो हमारा रेजिस्टिविटी कहलाता है, ठीक है ना सर। और इसी को, इसी रेजिस्टिविटी को हम लोग स्पेसिफिक रेजिस्टेंस के रूप में भी जानते हैं। इसकी एसआई यूनिट क्या है हमारी, SI unit of resistivity is ohm metre, जो कि यहाँ पे हमने मेंशन कर रखा है। नीचे फिगर में देख लीजिए, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है ये हमारा, और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन में जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। जैसे जैसे जो है एरिया अगर बढ़ता जाएगा, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन बढ़ता जाएगा तो रेजिस्टेंस पे क्या प्रभाव पड़ेगा, रेजिस्टेंस घटता जाएगा, ठीक है ना सर। और लेंथ अगर बढ़ती जाएगी तो रेजिस्टेंस हमारा बढ़ता जाएगा। अच्छा, Electrical resistivity of some substance at 20 degree centigrade, ये हमारी NCERT की बुकलेट में एक टेबल है जो है, उसमें हम लोग देखते हैं। बच्चों को ये याद नहीं करना, बस रेफरेंस पर्पस के लिए, जानने के लिए। जैसे जो हमारे कंडक्टर्स होते हैं, कंडक्टर्स में जो सबसे अच्छा कंडक्टर है वो हमारा सिल्वर है, फिर दूसरा उसके बाद क्या है, कॉपर है, एल्युमिनियम है, टंगस्टन। क्यों जो है, क्योंकि इनकी रेजिस्टिविटी का जो ऑर्डर है ना, देखिए जो ten to power minus eight order का। वहीं पे जो एलॉयज है हमारे, जैसे कॉन्स्टेंटन है, मैंग-, मैंगेनिन है, नाइक्रोम है, इनका जो है order ten to power minus six के ऑर्डर पर है। वहीं जो हमारे इंसुलेटर हैं, जिसमें जो है इलेक्ट्रिकल करंट फ्लो ही नहीं कर सकता, फ्लो ही नहीं करेगा, जैसे ग्लास है, तो ये पॉजिटिव पावर में है, ten to power ten to ten to power fourteen, ebonite का ten to power fifteen to ten power seventeen, dry paper है तो टेन टू पावर ट्वेल्व सर, ठीक है ना सर।
जी।
तो ये जो है हम इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी के बारे में पता कर पाते हैं, जिससे कि कौन कंडक्टर हमारा कितना अच्छा है।
जी सर, इसी से जुड़ा सवाल अगर मैं पूछूं कि ऐसी कौन सी चीज़ है जो किसी मेटल या नॉन मेटल को इंसुलेटर या कंडक्टर यानी जिसे विद्युत सुचालक कहते हैं उसके रूप में कन्वर्ट करती है?
जी सर। अच्छा, ठीक है। एक्चुअली में होता क्या है सर, जितने भी मेटल्स होते हैं उनमें जो है फ्री इलेक्ट्रॉन्स का प्रेजेंस होता है, वो इलेक्ट्रॉन्स देने की टेंडेंसी रखते हैं।
जी। जी।
तो जो फ्लो जो होता है ना, वो इलेक्ट्रॉन एक ऑर्बिट से दूसरे ऑर्बिट में जाना चाहिए। एक ये हमारा जो है मान लो जो है ये यहाँ पर एटम है और ये दूसरा हमारा एटम है, तो इसकी आउटर ऑर्बिट से इलेक्ट्रॉन जो है इधर जाता है। तो इसमें मेटल्स में क्या होता है, हमारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। वहीं जो नॉन मेटल्स होते हैं, नॉन मेटल्स में फ्री इलेक्ट्रॉन होते नहीं, वो देने की जगह वो लेना पसंद करते हैं, जिसकी वजह से हम ये पता कर पाते हैं जिनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी है वो हमारे कंडक्टर्स होते हैं, जिनको जो है फ्री इलेक्ट्रॉन ना दे पाने की टेंडेंसी है वो हमारे नॉन मेटल्स होते हैं, सॉरी इंसुलेटर्स होते हैं, जो कि अमूमन जो है नॉन मेटल्स होते हैं। ठीक है ना सर।
जी जी।
फिर अब रेजिस्टेंस को भी कई तरह से हम लोग देख सकते हैं, रेजिस्टेंस कैसे कनेक्ट हो रहा है। इसमें हम लोग देख पा रहे हैं इस फिगर में कि रेजिस्टेंस हमारा सीरीज में भी लगा हुआ है और पैरेलल में भी लगा हुआ है। तो इसमें सीरीज में और पैरेलल में अंतर क्या है, कैसे जो है, अ, दोनों में जो है फर्क पड़ता है जो है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे अगली स्लाइड में। अब देखिए सीरीज कनेक्शन में ये जो है सर्किट बना हुआ है, जिसमें से तीन जो है रेजिस्टेंस बिल्कुल सीरीज में एक साथ लगे हुए हैं, उसमें जो है उनका पोटेंशियल डिफरेंस अलग-अलग है, वी वन है, वी टू है, वी थ्री है और I current जा रहा है। तो इसमें क्या लिखा हुआ है, सीरीज कनेक्शन में हमारा वोल्टेज जो है डिवाइड होता है और यहाँ पे करंट जो है remain same in all resistance. और कंबाइंड रेजिस्टेंस इसका क्या होता है, R S is equal to R one plus R two plus R three. Suppose इन सारे जो है, आ, रेजिस्टेंस में करंट कितना है, आई है। अब इसको कैसे जानेंगे हम लोग, देखिए सपोज हमारा V is equal to I R हमारी रिलेशन है, ठीक है ना सर। और हमें ये पता करना कि कंबाइंड रेजिस्टेंस कितना है और करंट कैसे जो है हम पता करेंगे। तो पूरा मान लीजिए हमारा जो है I current जा रहा है सर्किट में और रेजिस्टेंस जो है नेट रेजिस्टेंस इसका हमारे पास आर एस है, ये नंबर वन हो गया। और बाकी सारे जो है रेजिस्टेंस में भी I current ही जा रहा है, बस क्या है वोल्टेज डिवाइड हो रहा है। तो वी वन क्या हो जाएगा हमारा, V one is equal to V two plus V sorry V one plus V two plus V three. अब वी वन क्या है हमारा, I R है, सॉरी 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 ये जो we current हमारा नेट करंट है V, V is equal to V one plus V two plus V three. V क्या है हमारा, ये I R है ये, और वी वन क्या है हमारा, I R one है। करंट सब में सेम है क्योंकि वी टू क्या हो जाएगा, I R to हो जाएगा, वी थ्री क्या हो जाएगा, I R three हो जाएगा यहाँ पर। तो अब आई यहाँ पर कॉमन लिया, ये आर एस हमने नेट रेजिस्टेंस जो है इधर लिया और ये आई इधर से भी कॉमन ले लिया, ये R one plus R two plus R three. तो क्या ये करंट और करंट ये आई आई कैंसिल आउट हो गए। तो हम बोलते हैं कि रेजिस्टेंस जब सीरीज में लगे होते हैं तो सारे एड ऑन होते हैं। अब इसी तरह से आप एन नंबर ऑफ रेजिस्टेंस लगा दीजिए सीरीज में, तो सारा जो है नेट रेजिस्टेंस कितना होगा, इसका एड ऑन होगा सर, ठीक है ना सर। ये सीरीज की हमारी जो है कॉन्सेप्ट है कि कैसे जो है सीरीज में हमारे रेजिस्टेंस जो है ऐड होते हैं। जी सर,
जी, सीरीज़ और पैरेलल की बात की आपने, तो एक प्रश्न मेरे मन में उठता है कि जो हाउस वायरिंग होती है वो सीरीज़ में होती है या पैरेलल में?
जी जी अच्छा आ, सर इसके इसको भी हम टच कर रहे हैं, पहले हम पैरेलल के बारे में भी थोड़ा बच्चों को बता दें, तो उसके बाद हमारा सीरीज़ और पैरेलल जब हम क्लियर हो जाएंगे तो हमें पता चल पाएगा कि हाउस की वायरिंग जो हमारे घर में जो वायरिंग होती है वो कैसे होती है।
जी। जी। जी।
अच्छा, पैरेलल कनेक्शन में क्या होता है, यहाँ पे हमारा करंट डिवाइड होता है सर्किट में, जबकि वोल्टेज जो है हर जगह सेम रहता है, ठीक है ना सर। और कंबाइंड रेजिस्टेंस क्या होता है, रेसिप्रोकल के फॉर्म में होते हैं। तो इसको हम लोग कैसे देखेंगे, तो हम
पी पीपीटी के ज़रिए से दिखाते हैं।
ठीक सर,
जी।
इसको रख देते हैं। तो इसमें हमारे पैरेलल रेजिस्टेंस में हम क्या देख पा रहे हैं कि करंट जो है डिवाइड हो जा रहा है और वोल्टेज जो है इसमें सेम रह पा रहा। कंबाइंड रेजिस्टेंस में हमारा जो है जो होता है one upon R S, R S यानी टोटल जो है पैरेलल कनेक्शन का कंबाइंड कनेक्शन, वो होता है one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. इस रिलेशन से हम पैरेलल कनेक्शन में नेट रेजिस्टेंस का जो है पता कर पाते हैं। अब आते हैं आपके क्वेश्चन पे। आपने पूछा ये जो घरों में वायरिंग होती है ये जो है सीरीज़ में होती है कि पैरेलल में होती है। अब सोचिए जो है अगर आपने सारे जो है अप्लाइंसेज, ये मान लीजिए अप्लाइंस अप्लाइंस वन है, ये टू है और ये थ्री है, ये सारे जो है हमने जो है सीरीज़ में जोड़ दिए, मान लो, मान लीजिए कि ये आपका जो है घर का बल्ब है, ये रेफ्रिजरेटर है और ये हमारा जो है कूलर है, ये सारे जो है हमने सीरीज़ में जोड़ दिए, ठीक है ना सर।
जी।
अब सीरीज़ में जोड़ दिए तो जब चालू करेंगे तो सारे एक साथ चालू होंगे, जब बंद करेंगे तो सारे एक साथ बंद करेंगे। तो आपको जब लाइट की आवश्यकता है तो आप जो है आपके रेफ्रिजरेटर और ये फ़ैन चलेंगे, आपको सिर्फ जो है फ़ैन की आवश्यकता है तो ये दोनों चलेंगे।
जी।
आपको क्या चाहिए कि जब हमारा मन हो लाइट जलानी हो तो लाइट जलाएं, जब हमारा मन है रेफ्रिजरेटर जलाएं तो रेफ्रिजरेटर चले, जब आपका मन हो फ़ैन चलाएँ तो आपका फ़ैन चले। पैरेलल में क्या होता है, पैरेलल में सबको जो है अलग अलग करंट जाता है। तो जो हमारी हाउस वायरिंग होती है वो पैरेलल फॉर्म में होती है और लिंक, लिंक सिस्टम होता है उसमें, ठीक है ना सर। लिंक सिस्टम में वायरिंग होती है और पैरेलल जो है कनेक्शंस उसमें होते हैं घर की वायरिंग में, ताकि जो है जो अप्लायंसेस हमें जब चलाना हो वो तब चले हमारी सुविधा अनुसार, ठीक है सर। अब करंट का एक बहुत महत्वपूर्ण जो है चीज़ है जो heating effect of current. Current में जो है करंट के फ्लो से जो है हीटिंग भी होती है। The phenomena due to which heat is observed in electric circuit due to the presence of resistance is termed as heating effect of current. इसको और क्या बोलते हैं, जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग। इसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं, H is equal to I square R T. I square क्या, करंट का स्क्वायर, आर है रेजिस्टेंस, टी है time. Heating effect is directly proportional to resistance. The rate at which electrical energy is dissipated or consumed in electric circuit tends to be termed as electrical power. उसको हम लोग जो है इलेक्ट्रिकल पावर बोलते हैं। इलेक्ट्रिक एनर्जी किस जो है फॉर्म में जो है हम कंज्यूम कर रहे हैं उस सर्किट में, उसी को टोटल हम लोग जो है इलेक्ट्रिकल पावर बोलते हैं। इसकी यूनिट क्या होती है, एसआई यूनिट इज वॉट, और क्या बोलते हैं, वोल्ट एम्पियर। और पावर यहाँ पे हमारा क्या है, power is equal to voltage into current, V I. अच्छा, हीटिंग इफेक्ट का और क्या जो है वो उपयोग है हमारे, जैसे सर्दियों में हम लोग देखते हैं कि हीटर है हमारे, या हमारा इलेक्ट्रिक आयरन है, क्यों हमें कपड़े प्रेस करने हैं या सर्दियों में आग से हाथ सेकना है, तो उस हीटिंग इफेक्ट को हमें चाहिए। अब हीटिंग इफेक्ट कौन ज़्यादा देंगे, जिनका रेजिस्टेंस ज़्यादा है। तो हमारे जो नाइक्रोम वायर्स होते हैं, नाइक्रोम जो है सबसे, उसका रेजिस्टेंस जो है सबसे ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से हमें उसमें हीटिंग जो है अच्छी खासी मिलती है। तो हीटिंग के लिए हम लोग जो है जिनका रेजिस्टेंस हाई होता है वो सब्सटेंसेस लेते हैं। अभी ये थोड़ा छोटा सा एक हम लोग रिकैप कर लेंगे, उसके बाद ये हम एंड करेंगे। जैसे वोल्टेज की हमारी क्या रिलेशन इस सर्कल में हम देख पा रहे हैं, voltage is equal to P upon I. उसी तरह रेजिस्टेंस का हम लोग देख, देख पा रहे हैं, रेजिस्टेंस क्या है हमारा वी अपॉन आई। ये तीनों तीनों रिलेशंस जो हैं, ये चारों रिलेशंस अलग अलग सर्कल में अलग अलग चीज़ों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये एक दूसरे के इंटर रिलेशंस हैं। तो ये जो है आज के लिए हमारा Electricity के लिए आ, सत्र था। और बच्चों के अगर कोई प्रश्न हो तो वो मुझसे पूछ सकते हैं।
जी, तो बच्चों बहुत अच्छी तरह से समझाया सर ने Electricity.
जिस तरह से इसने पूरे Human Civilization को ट्रांसफॉर्म किया और आज आप समझ रहे होंगे, समझ रहे हैं कि Electricity अगर आज नहीं होती तो Human Civilization कहाँ हो सकता था। और एक दिन, एक समय के लिए, थोड़े समय के लिए भी अगर हम Electricity से दूर होते हैं या पावर कट होता है तो सारी चीज़ें ठप सी हो जाती हैं और आने वाले समय में इस पर निर्भरता धीरे-धीरे और बढ़ेगी, ऐसी संभावना है।
बिल्कुल अधिक होती जाए। बिल्कुल सर, हमारी रेल हो, कोई भी जो है, कोई भी अप्लाइंसेस हो, रेल सोचिए जो एक दिन के लिए, सिर्फ एक घंटे के लिए पूरी भारत की बत्ती बंद कर दीजिए, अब Electricity बंद कर दी, लोग जहाँ के तहाँ रुक जाएँगे, परेशान हो जाएँगे, जीवन रुक जाएगा।
जी।
इसीलिए तो Electricity ने ट्रांसफॉर्म किया है हमारी जो है जीवन को जो है।
जी।
ठीक है सर।
तो वैज्ञानिक आविष्कारों में सबसे महत्वपूर्ण आविष्कारों में से एक है Electricity का, और इसने निश्चित तौर पर मानव सभ्यता को पूरी तरह से बदल दिया है। और जैसा कि सर ने भी कहा, आने वाले समय में इसका जो महत्व है वो और बढ़ने वाला है। आज हमारे साथ जुड़े थे सुधांशु शर्मा सर, जो कि आईआईटी जोधपुर में रिसर्च स्कॉलर हैं। सर, आपको बहुत बहुत धन्यवाद समय निकालने के लिए और हमारे छात्रों के साथ, हमारे दर्शकों के साथ इतनी महत्वपूर्ण जानकारियां साझा करने के लिए। और इसी के साथ ही आज का सत्र हम समाप्त करते हैं, लेकिन चलते-चलते अपने छात्रों, अपने दर्शकों को एक जानकारी दे दें कि अगर आप NCERT की पाठ्यपुस्तकें अब तक नहीं ले पाए हैं तो उसके लिए अभी भी आपके पास अवसर है, आप खरीद सकते हैं। इसके लिए अलग-अलग लोकेशंस पर सेल्स काउंटर हैं। दिल्ली, कोलकाता, गुवाहाटी, बेंगलुरु और अहमदाबाद में ये सेल्स काउंटर्स उपलब्ध हैं। इन सेल्स काउंटर्स पर सुबह साढ़े नौ बजे से शाम छः बजे के बीच आप पुस्तकें खरीद सकते हैं। और साथ ही साथ आप हमारे अलग-अलग प्लेटफॉर्म से ई दीक्षा, पाठशाला और NCERT की वेबसाइट या एप्लीकेशन से सॉफ्ट कॉपी भी डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ वर्जन में। और साथ ही साथ आप N C E R T books dot G O V dot I N पर जाकर ऑनलाइन डिलीवरी के लिए ऑनलाइन ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हैं, जो डिलीवरी फ्री और पुस्तकें आपके घर तक पहुंचा दी जाएंगी। और इसके साथ ही हम लेंगे आपसे विदा, लेकिन अगला सत्र होगा आपसे थोड़ी ही देर में संस्कृत के कक्षा दसवीं के छात्रों के लिए सूक्तयः पाठ पढ़ेंगे आज छात्र। तो बने रहिए हमारे साथ लगातार और दीजिए अब इस कार्यक्रम को समाप्त करने की अनुमति। धन्यवाद, नमस्कार।